तो शावन के महीने का शुभारम भोचुका ऐसे में तमाम अधिकारी तयारियों का जायजा ले रहे हैं गंग घाटू का निरिक्षन लिया जा रहा है इसी दोरान भक्तों की सुरक्षा में लगे जवानों को जरुरी दिशा निर्देश भी दिये जा रहे हैं किसी भी तरह की लापरवाही से बचने की निर्देश भी तमाम कर्मचारियों को दिये गए हैं ड्रोन कैमरों से तमाम जगों पर नजर रखी जारी पूरी रिपोर्ट देखिये इस समय हम मौझूद हैं जनपद हापुड की तीरतनगरी बचगाट में और लगातार यहां पर जो अधिकारी हैं सुरक्षा विवस्ता के मद्दे नजर उनका लगातार यहां पर निरिक्षण चल रहा है और आज उस निरिक्षण में यहां पर पहुँचे थे मेरट एडी जी जॉन राजीब सबबरवाल और हापुर के पुलिस कप्तान दीपक भूकर दोनों ने यहां पर सुरक्षा विवस्ताओं का जायजा लिया और बैरिकेटिंग से लेकर सीची टीवी कैमरे और बाकी सुक्स विदाएं और भोले जो सिभख्त यहां पर पहुँचेंगे उनकी सुरक्षा को कितना मुस्तेदी से किया जा सकता है उनकी यात्राओं को कितना सुगम बनाया जा सकता है इस पर प्रशाशन का खाका तयार है वहीं जाम से निवटने के लिए रोड मैप तयार किया गया है देखें यहाँ पर आपने देखा होगा कि जैसे में चीज जो दो चीजें यहाँ पर हैं लोग यहाँ पर स्नान के लिए और जल लेने के लिए आते हैं तो उसके लिए यहाँ पर बेरिकेडिंग की विवस्ता और अपकी बार पहली बार फ्लोटर्स भी लगाए गया है ताकि जो जल के अंदर बैरिकेडिंग लगी है ताकि कोई जल में ज्यादा गहराई में ना जा पाए तो इस बैरिकेडिंग के बाद ये फ्लोटर एक तोरह से दूसरे बैरियर का काम करेंगे इसके साथ-साथ हमारी जल पुलिस की टुकड़ी भी है यहां पर और हमने लोकल गोता जो कि यदि कोई किसी प्रकार का कोई किसी का पाउं स्लिप कर जाए या कहीं गहराई में चला जाए तो इसको वहां से निकालने में फायदा में दोगा इसके अतरिक जो बाकी सब विवस्ताएं हैं वो जो कावड यात्री हैं हमारे वो सुविधा पूरवग यहां पर आए इसके अतरिक जो हमारी घाटों की एंटी सबोटाइज चेक है बाकी जो हमारी टीमे है जो सादे में लगी रहेंगी पबलिक के साथ हमारे कुछ हमने स्पेशल पबलिक वाले भी अपने साथ रखे हैं जो इधर उधर सब लोग किसी की कोई समस्या है उसके लिए हमारा कंट और ऐसे और 26 के बीच ये चलने वाली कावर यात्रा प्रशासन के लिए कितनी बड़ी चुनोती होगी और प्रशासन इस यात्रा को कितनी सुगम तरीके से करा पाएगा यह देखने वाली ही बात होगी रब्तार मीडिया के लिए हापुर से सोनू उपाध्यागी रिपोट इस समय हम मौजूद